हेलो व्रेंड्स कैसे आप सब लोग दोस्तों इशाल आप सब करता हूँ अभी के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को तबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल स वीडियो है बहुत अमेजंग होने वाली है आज की वीडियो क्यों अमेजंग होने वाली है यह आपको पदा चलेगा वीडियो को जरा सा भी आपको स्किप नहीं करना है क्योंकि अगर आप स्किप कर देंगे तो फिर मजा नहीं आएगा आपको यह वीडियो देखने में द तोंगे दोस्तों क्या यूज करना है कैसे यूज करना मैं आपको दीटेल में बताता हूं दोस्तों क्या होता है आपके मोबाइल का INTERNAL STORIES भर जाता है और आप हो जाते हैं परेशान आपकी मोबाईल में 4GB, 8GB, 16GB जित्रा भी INTERNAL STORIES होता है एक टाइम के बाद वो खदम हो जाता है अब मेरी बात ले लिजिए 64GB का इंटरनल स्टोरेज वह भी मेरा फिल आउट हो गया अब दोस्तो इसका सॉलुशन क्या है जब में नेट पर जाके सर्च किया तो बहुत सारे सॉलुशन मिले उन मैंसे कुछ सॉलुशन मैं आपको आज बताऊंगा दोस्तों तो वीडियो को एंट तक देखनाएं दोस्तों एक सॉलुशन होता है आपके मोबायल में सबसे ज़याधा चीजश होती है वह ओती फोटोज वीडियोज ओके दोस्तों पता नहीं होता है यह धीरे धीरे करके न करकर यह 15GB सिर्फ इनcorn-चीज़ों से अब दोस्तो इसका solution क्या है, solution मैं बताता हूँ, दोस्तो आपको क्या करना है, इसका solution बाने के लिए आपके mobile में एक चीज है, जिसे बोलेने Google Photos, वहाँ पे आपको चले जाना है, Google Photos जैसे ही आप खोलेंगे, तो आपको क्या करना है, मैं आपको बता देता हूँ, इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा आपके mobile में Google Photos, इस तरीके से, ओके दोस्तो अब उपर देख सकते हैं दोस्तो एक icon दे रखा है, इस तरीके से यह icon given है, ओके दोस्तो जैसे यह icon given है, अब आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तो, आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर preparing backup का option है, ओके दोस्तो यहाँ पर जैसे ही आप कलिक करेंगे, यह preparing backup थोड़ा time लेगा, और उसके बाद यह complete हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आप क्या कर सकते हैं आप कर सकते हैं free up space free up space पर जैसे ही click करेंगे आपका mobile बिल्कुल तरीके पूरी तरीके से free हो जाएगा यानि कि आपके जितने photos वगेरा हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे ओके दोस्तों और आपके mobile से वो साफ हो जाएंगे ओके दोस्तों यहाँ पर जैसा कि लिखा हुआ है देखिए दोस्तों free up इतना space अभी जैसे इस पर click करूंगा तो यह space धीरे धीरे consume करना start कर देगा यानि कि अभी यह backup मेरा पूरा हुआ नहीं है जैसे यह backup पूरा हो जाएगा free up space पर click करूंगा और मेरे mobile से काफे internet storage मुझे बापस मिल जाएगा ओके दोस्तों और भी बहुत सारे तरीके हैं जिनसे आप अपनी mobile का internal storage अटा सकते हैं बढ़ा सकते हैं omic ки collection Solution सेटिंग में जाके है mobile की सेटिंग में जाना होगा सेटिंग में जाने के पार आपको मैं बता एक जा सकते हैं या पिर आप एक और यह ऑक्क सकते हैं ऊके दौस्तों यह थोड़ा सर्च कर लेते हैं यहां पर बहुत सारे तरीके हैं जो आपके internal storage का आर्णे बताते हैं चलिए एपस चले जाते हैं दोस्तों एपस जाने वागर सेटिंग का option है तोके दोस्तो हो के यहां पे जाके आपको सारी एपस मिल जाएंगी जो system भी है सब्सक्राइब जो म sports चिपके कि अपको दोस्तो आपको digital डूल का दούल थे समय है जो आपको SIM इंस्ट्रॉल कियें वैसी कुछ अपको मिल जाएंगी ओके दोस्तों अब दोस्तों जो एक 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 एमबी 1010 एमबी 20-20 50-50 एमबी की एप हैं वह यहां पर हो जाते हीं पान्सो छहसों एमबी की ओके दोस्तों एक एक जीवी की देख सकते हैं दोस्तों सिस्टम यूई इंपॉर्टन चीज ए वन थर्टी फाइब एमबी की हो चुगी है और फिप्टी टू एमबी इसने किया हुआ है फाल्तू का स्पेस ओके दोस्तों आरोग्य से तू ग्यारें इसे आप कर सकते हैं यहां पर जाके यह तो क्लियर डेटा कर सकते हैं यह थोड़ी दिर के लिए फोर्स सब्सक्राइब कर सकते हैं ओके दोस्तों जो रनिंग नहीं है उन चीजों को आप यहां से फ्री कर सकते हैं ओके दोस्तों आप यहां पर देखेंगे यूट्यूब य फेस्बुक कितना लेती है फेस्बुक देखी दोस्तों ज्यादा बड़ी एप नहीं है 100 MB के अंदर आ जाती है लेकिन 882 MB से घेरा हुआ है WhatsApp पर चले जाते हैं दोस्तों WhatsApp भी बहुत जादा आपका इतना ज्यादा इंटर्नल स्टोरेज आपका घेरता है देखिए दोस्तों WhatsApp वालपेपर नहीं सिर्फ इतना चोटा हाला की किया हुआ है लेकिन काफी कुछ किया हुआ है तो यह चोटी-चोटी एप है जो आपका बहुत जादा इंटर्नल स्टोरेज घेरती है इनको आप क्लियर टाइम-टू-टाइम करते रहिए स्काइप लाइट देखिए दोस्तों मैंने कभी यूजर नहीं की फिर भी यह 43 MB का हो चुका है और जनरल स्काइप पार से 6 MB की होती है तो इन सबको आप टाइब टू-टाइम क्लियर कर सकते हैं जो कि आप इंटर्नल स्टोरी बलाने में बहुत मज़द करती है अब दोस्तों Google फोटो कुछ और टेक्निक में आपको बताता हूं यह तो में फॉन की सेटिंग थी Google वोटो में कुछ और सेटिंग आपको देखने को मिलेंगी जैसे कि दोस्तों यहां पर आ जाते हैं गुगल फोटो में दोस्तों एक option होता है अगर आपकी मूबाइल में आपने फोटो जिलीट कर दिया तो आप उन्हें रिकवर कैसे करेंगे दोस्तों मैं इसका live example आपको बतायता हूं जैसे कि यह फोटो है मैं इसे डिलीट करता हूं यहां पर option आएगा move to bin, bin यानि कि dustbin type का जैसे आपने यूज करते हैं उसी तरीके से यहां पर होता है bin जैसे कि आपके windows में होता है phone में होता है recycle bin के चीज जो डिलीट हो चुकिए इसे डिलीट कर सकते हैं लाइबरी js जाई यह नंगा और है तो यह पर मुझा मुटाओ यह फिर्म्सका रिकवरिंग मुशक्ल हो पाएगार आपके लिए और दोस्तो दोके यह बहुत occasional setting है इसके हबान आप क्या कर सकते हैं दोस्तों यहांपे phone setting में j depictsות text point आप क्या कर सकते हैं दूस्तों पार्टनर sharing का एक option होता है partnership पार्टनर यहां है कैसी चीज़ होती है जिससे आप अपने google photos जितने भी हैं उनको share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ अपने इस share कीजिएगा दोस्तो आप easily share कर सकते हैं partner sharing पर जाना होगा get started पर click करना होगा और यहाँ पर आप email id अपने दोस्त की select कर लीजिए जो भी आपकी friend की email id बगेरा है और selected photos ही चलिए दोस्तों मैं इस id पर एक पर मैंने click कर दिया है generally okay दोस्तों अब आप चाहें तो सारे photos उसके साथ share कर सकते अधरवाइस photos of specific faces पर click करके कुछ photos select कर सकते हैं तो है ना यह amazing दोस्तों इस तरीके आप इसे use कर सकते हैं तो बहुत अच्छी settings है जिनके बारे मैंने आपको बताया अगर यह वीडियो आपको जरा सी भी पसंद आई हो तो like कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बैल आइकन को दवाना बिलकुल भी ना बूलने दोस्तों बहुत जल मिलेंगे हम आपको नेक्ट वीडियो में ऐसी amazing tricks के साथ tips के साथ तब तब के लिए पाय दोस्तों